राजधानी पटना के विकास के नई कहानियों को लिखता अपना ये पटना का Double decker रोड। समझ लीजिए आने वाले समय में पटना में तीन तल्लों पर गाड़ी दौड़ेगी, ground floor, first floor, second floor. ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल ऐसा हो सकता है और ये सच है क्योंकि अब ये दिखने लगी है। यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि कैसे ग्राउंड फ्लोर पे पहले से बनी हुई रोड है, उसके लिए फर्स्ट फ्लोर के लिए पियर कैप बन गया है और सेकंड फ्लोर का भी पियर कैप बना हुआ दिखाई दे रहा है। यानी आने वाले समय में तीन तल्लों पर पटना में आपकी गाड़ी दौड़ेगी, उसके लिए व्यवस्था हो रही है। कौन सा ये कॉरिडोर है, इसको बनने के बाद क्या फ़ायदा होगा और ख़ासकर राजधानी पटना में ट्रैफिक व्यवस्थाओं को ये कैसे बदल देगा, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पटना में अशोक राजपथ पर Double decker रोड बन रहा है। जी हाँ, जहाँ पर ग्राउंड फ्लोर पे गाड़ी चल रही है, इसके ऊपर ये पहला ट्रैक बनेगा, उसके ऊपर सेकेंड फ्लोर में भी गाड़ियाँ दौड़ेगी। आने वाले समय में यह तीन तल्लों वाले रोड, या समझ लीजिए, ऐसे तो इसे Double decker रोड कहते हैं, लेकिन तीन तल्ला अगर ग्राउंड फ्लोर को भी जोड़ लिया जाए तो तीन तल्लों पर गाड़ियां आपकी दौड़ सकेगी। दो दशमलव दो लंबा ये कॉरिडोर है, 422 करोड़ के लागत से इसका निर्माण हो रहा है और भी 23 फीट की इसकी चौड़ाई है, लगभग साढ़े सात मीटर। फ़ायदा क्या होगा? सबसे पहले कारगिल चौक से यह रोड शुरू होगा और सीधा पटना के साइंस कॉलेज पे जाके उतरेगी। फ़ायदा यह होगा जो कि अशोक राजपथ पे जो जाम लगता है उससे आम लोग को छुटकारा मिलेगा और वो एम्बुलेंस जो जाम में फंस जाती है वो सीधा पीएमसीएच तक पहुंचेगी। यानी आप कहीं से भी आप आ रहे हैं, गांधी मैदान पहुंच जाते हैं तो सीधा आप अशोक राजपथ के जरिए भी सीधा पीएमसीएच पहुंच जाएंगे। पीएमसीएच का भी रेनोग्रेशन हो रहा है। आने वाले समय में पीएमसीएच विश्व का सबसे बड़ा अस्पताल बनने जा रहा है। उस पर हेलीपैड की भी सुविधा होंगी। लेकिन आज इस Double decker रोड में कैसे दो तल्ले वाली रोड बनेगा, ऊपर में सबसे टॉप फ्लोर पे भी गाड़ियां दौड़ेगी। 35 से 40 फीट ऊंचा होगी वो और फर्स्ट फ्लोर ज़मीन से लगभग 15 से 16 फीट। आने वाले समय में पटना में तीन लेयर पे गाड़ियां दौड़ेगी। इस जीरो शेप पिलर।
Land. Feel your heartbeat and don't be scared, cause I'll be there. Yes, I'll be there. You and I, we can fly.